हेलो बडीज, NEET 2023 का एग्जाम अगर आपने दिया था और आपको लगता है कि आपका स्कोर उतना नहीं जिससे आपको गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज की एक सीट मिल पाए और आप NEET 2024 के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं, तो पहले तो आपको अपनी गलतियाँ पता होनी चाहिए कि 2023 में कौन सी गलतियाँ की जो NEET 2024 के लिए आपको दोहरानी नहीं है, क्या-क्या गलतियाँ हो सकती हैं। ज्यादातर बच्चों की गलती यह है कि वो 200 मिनट में 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाए, उनके पास टाइम कम पड़ गया क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं की थी, उन्होंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की थी, उन्होंने 200 मिनट के अंदर 200 क्वेश्चन की प्रैक्टिस की ही नहीं थी। एक ये बड़ा कारण मैंने देखा बच्चों का। इसमें बहुत सारे बच्चे मिलने के लिए आते हैं रोज और कहते हैं कि सर साढ़े पांच सौ नंबर आ रहा, पांच सौ नंबर आ रहा, साढ़े चार सौ नंबर आ रहा, क्या करें? तो मैं उनसे पह-, कहता हूं कि पहले अपनी गलती देखो, कहां पे गलती कर रहे हो। हो सकता है बायो में आप बहुत अच्छा करें लेकिन फिजिक्स या केमिस्ट्री में आप अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। बायो और केमिस्ट्री में अच्छा कर पा रहे हैं तो फिजिक्स में नहीं अच्छा कर पा रहे हैं। बायो और फिजिक्स में अच्छा कर गए तो केमिस्ट्री में अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। एक बैलेंस आपको बनाना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट आपके पूरी तरीके से क्लियर होने चाहिए। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है और आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। कॉन्फिडेंस के लिए जरूरी कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद में जब आपका टॉपिक कवर हो जाए तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूर करिए। पढ़िए भले कम, लेकिन क्वेश्चन की प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है। एक कारण ये हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों ने ऑनलाइन कोचिंग की और ऑनलाइन की वजह से उनका रिदम नहीं बन पाया, जो रेगुलरिटी एक होती, कंसिस्टेंसी होती, वो मेंटेन ही नहीं कर पाए, क्योंकि ऑनलाइन में ये होता ना, चलो बाद में देख लेंगे, रिकॉर्डेड तो हमारे पास है ही। ये एक बड़ी समस्या आती है, टीचर से वो वन टू वन इंटरेक्शन नहीं हो पाया। तो ये जितने भी कंफ्यूजन आपके हैं उसका एक सोल्यूशन है। NEET 2024 के लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई 2023 से हम एक बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं जो डेडिकेटेड होगा NEET 2024 के बच्चों के लिए। क्या खास है इस बैच में? देखिए, सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट बात है अनअकैडमी की वो ये है कि यहां पर आपको पता है कि ऑफलाइन में आपको कौन से टीचर पढ़ाएँगे और किसी भी इंडिया के इंस्टीट्यूट में आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि ऑफलाइन में आपको कौन पढ़ाने वाला है। ऑनलाइन में तो बड़े-बड़े टीचर आपको दिखा दिए जाते हैं, लेकिन ऑफलाइन में आपको कौन पढ़ाने वाला है ये केवल यही आपको पता चलता है। तो आपके लिए ये नया बैच स्टार्ट हो रहा है NEET 2024 की प्रिपरेशन के लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई से। क्या खास बातें हैं, एनसीईआरटी बेस्ड स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा, यानी जो आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा वो पूरी तरीके से एनसीईआरटी बेस्ड होगा, क्योंकि एनसीईआरटी ही नीड है इस समय की। दूसरा, रिकॉर्डिंग ऑफ ऑफलाइन क्लासेस। किसी भी वजह से अगर कोई क्लास आपकी मिस हो जाती है, कभी आप ऑफलाइन क्लास करने नहीं आ पाते हैं, तो पूरा रिकॉर्डिंग आपके पास अवेलेबल रहेगी। और साथ ही साथ आप क्लास आते भी हैं लेकिन कोई टॉपिक अगर आपको रिवाइज करना है, प्लस सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा फ्री में ऑफलाइन क्लासेस के साथ में, जिससे आप रिवीजन कर पाएँगे और कोई क्लास कभी आपकी मिस नहीं होगी। इसके अलावा रेगुलर टेस्ट, जो कि बहुत जरूरी पार्ट जिसकी बात मैं शुरुआत में कर रहा था, अगर आप टेस्ट की प्रैक्टिस नहीं करेंगे नीट में सिलेक्शन नहीं होगा।
कितना भी आप पढ़ाई कर लो, केवल पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता है, केवल नॉलेज से सिलेक्शन नहीं होता है। सिलेक्शन के लिए क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी होती है और बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी होती है। साथ ही साथ एक बहुत important five days classes in a week, एक हफ्ते में केवल फाइव डेज आपकी क्लासेस होंगी, एक दिन आपका ऑफ रहेगा जिसमें आप पूरे पांच दिन में जो चीजें पढ़ाई गई हैं उनको आप रिवाइज कर पाएं, और संडे को आपका टेस्ट होगा। तो इस तरीके से आपके पास टाइम रहेगा प्रॉपर रिवीजन करने के लिए, और साथ ही साथ आप अपनी मंजिल को पाने के लिए पूरी तैयारी के साथ बेटा लग जाओ, क्योंकि अभी आपके पास पूरा एक साल का टाइम है। और अगर आप देखें सेवेंथ ऑफ मे को एग्जाम हुआ था, NEET 2024 भी मई में होगा, ये आप क्लियर कर लो। और आप सेवेंथ मई के बाद देखिए कि करीब पंद्रह दिन बीत चुके हैं और पंद्रह दिन में क्या आपकी पढ़ाई हुई? नहीं। ज्यादातर बच्चे एग्जाम देने के बाद जिनका नंबर 400, 450, 500, 550 कुछ भी आया है, पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। पंद्रह दिन आपने वेस्ट कर दिए हैं। तो जल्दी से जल्दी अगर आप NEET 2024 के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं तो जितनी जल्दी आप स्टार्ट कर देंगे उतना ही बेनिफिट आपको मिलेगा, क्योंकि आपके बहुत सारे जो कॉम्पिटिटर हो अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर चुके हैं और आप पंद्रह दिन हो चुके हैं आपने पढ़ाई स्टार्ट नहीं की है। तो जितनी जल्दी, और अगर आपको तैयारी करनी ही करनी है तो बेटा जितनी जल्दी हो आप इन बैचेस को ज्वाइन कर लें। तो नया बैच आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई से स्टार्ट हो रहा है, इस बैच को ज्वाइन करें और अगर कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। अगली वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद।